Hello viewers, thank you for support. Now I'm going to again make the uh, second part of your topic, that is people as resource. मैंने आपको बताया था कि हर एक चीज़ तभी यूज़फुल होती है जब उसको यूज़ किया जाए ना। तो जिस तरह से नेचर की दी हुई चीज़ें हमारे लिए रिसोर्स बन जाती है, वैसे ही पीपल जिस एफर्ट से किसी भी चीज़ को जब वैल्यूबल बना देता है तो वो बन जाता है, तो वो पीपल की जो हिडन क्वालिटी है वो हमारे लिए बन जाती है एक तरह का रिसोर्स। तो जिस तरह से एक्सपेक्ट किया गया है कि जो इलिटरेट से ज़्यादा है ना, इलिटरेट पर्सन बहुत कुछ कर सकता है और हेल्दी पर्सन जितना कर सकता है वो अनहेल्दी पर्सन नहीं कर सकता है ना। तो इसीलिए कहा जाता है कि जो एजुकेशन एंड स्किल्स वो आपकी अर्निंग को डिटरमाइन करता है। फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा कि मेन एंड वुमेन को इक्वली जो है पेड नहीं किया जाता है, है ना, नॉट इक्वली पेड। क्यों? क्योंकि जो मेन वुमेन को जो है कंपेयर किया जाता है लो हेल्थ वाला या लो स्किल पावर वाला पर्सन, इसीलिए जो है उनको जो है आ, उनके हेल्थ के बेसिस पे या उनकी स्किल के बेसिस पे जितनी मेन को दी जाती है उतनी नहीं दी जाती। लेकिन हाँ, अब ये कंडीशन सुधरने लगी है। In a teaching centre women are also getting some high post in their ability. तो अब देखिए, now the next topic is quality of population. Quality of population is also determining the education and health, है ना। पॉपुल कहते नहीं भाई ग्रुप पीपल का कैसे कहते नहीं, माता पिता क्या कहते हैं, फ्रेंडशिप आप जैसे रखोगे वैसे ही आप बनोगे। तो वैसे ही ये हमारी जो नेचुरल रिसोर्सेस है, है ना, तो नेचुरल रिसोर्सेस जो है जो पॉपुलेशन पे डिपेंड है, है ना, तो जो पॉपुलेशन पे डिपेंड है वो पॉपुलेशन जो है उसकी क्वालिटी पे डिपेंड करता है। अगर वहाँ की पॉपुलेशन एजुकेटेड होगा, हेल्दी होगा, तो वो बहुत कुछ करेगा, है ना। For example, what do you mean by education? If you are educated that means you are ready for employment, and if you are ready for employment तो you will be do much thing for your culture and you will rich your culture, है ना, you will make rich your tradition. तो ये चीज़ पॉसिबल है because of your education. And after that health. Health means क्या होता है? When you are free from any diseases. For example, जो हेल्दी पर्सन है वो क्या करता है, वो ग्रो द एबिलिटी, है ना, वो अपनी एबिलिटी को ग्रो करता है टू फाइट अगेंस्ट डिजीजेस। और आज मैं हमने देखा गया है कि 50 ईयर्स में इंडिया ने बहुत ही ज़्यादा जो वॉश केयर सेंटर को डेवलप किया है, ताकि हमारे यहाँ देखिए, इसी वजह से कहते हैं नहीं, हमारे यहाँ लोगों की उम्र बढ़ गई है, ठीक है। अब देखिए द नेक्स्ट जो अनएम्प्लॉयमेंट आती है वो कौन सी पॉपुलेशन, कौन सी पीपल्स आते हैं, हु आर नॉट एजुकेटेड, है ना, या बहुत से ऐसे हैं जो एजुकेटेड हैं लेकिन not in a proper way, उनके पास डिग्री है but not a proper certificate which a rural community want, है ना। तो जो हमारे एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट, उनके पास इतनी स्किल होने के बाद भी लोग आज अनएम्प्लॉय हैं, वाई? तो Firstly we have to understand what is unemployment. Unemployment is willing of work and don't have work. हम काम चाहते हैं बट हमारे पास काम नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, दिस विल बी अनएम्प्लॉयमेंट। तो अगर हम अनएम्प्लॉयमेंट को देखते हैं तो it is coming in a third two group, that is rural and urban. Rural में जो अनएम्प्लॉयमेंट आती है that is based on seasonal, based on month. जो कुछ पीपल ऐसे हों जो सीजन के बेसिस काम करते हैं, मंथ के बेसिस काम करते हैं, और जब वो मंथ चला जाता है तो they are free from job. तो वो पीपल क्या आएँगे, they will become in the rural unemployment. ठीक है, हमारे यहाँ अब अर्बन एम्प्लॉयमेंट भी है हमारे यहाँ, तो वो, वो पीपल जो अनएजुकेटेड हैं but they have no degree, proper degree which a factory want, which a industry want, तो दे आर ऑल्सो जॉबलेस। तो this category is also coming in urban jobless. ठीक है, urban employment. So the employment of both the sector, है ना, अर्बन या rural, both are not good, uh, for our society and our country. तो अनएम्प्लॉयमेंट अफेक्ट कैसे, ये क्या करता है, these waste the human power. जो ह्यूमन के अंदर वेस्ट पावर है उसको वेस्ट करता है when they are not getting job. They become hopeless and going in a depression condition and doing crime, है ना, गलत काम करने लगते हैं when they are jobless. They lead to economic over, उनके ऊपर जो है इकोनॉमिक लोड ओवरलोड बढ़ता जा रहा है। They are, they have low quality life, उनके, उनका जो स्टैंडर्ड है लाइफ का वो घटता जा रहा है because of unemployment. And, uh, they, uh, they have, they are also suffering from decline in health status. उनके पास जब जॉब नहीं है, उनके पास जब प्रेशर ज़्यादा है, तो उनका हेल्थ स्टेटस भी क्या होता जा रहा है, डाउन होता जा रहा है, और उनका सोशल वैल्यू भी डाउनफॉल होता जा रहा है बिकॉज ऑफ दिस अनएम्प्लॉयमेंट। तो इसके लिए देखिए labourer absorbing sector of economy. अब जो, जो लो, अ, एरिया के थे, जो गांव वगैरह के थे, जो एग्रीकल्चर में अपना समय वेस्ट लगाते थे, वो अब क्या करने लगे, they are going to adopt the secondary and tertiary sector. क्यों? क्योंकि उसमें उनको लगता है कि ज़्यादा है तो surplus product are going to downfall, और उनका जो एग्रीकल्चर में हमारा जो रुझान था वो धीरे धीरे पीछे होता जा रहा है, है ना। लोग कहाँ जा रहे हैं, they are going to IT, biotechnology, call center and rest of the job to earn the profit, है ना, to earn the money for being a job. Job में रहने के लिए वो ये सब सेंटर को भी चूज़ करने लगे, है ना, and avoiding the primary sector जो हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल है, जिसकी बहुत सारी डिमांड है। तो ये सरकार को चाहिए कि कुछ ऐसा करना चाहिए कि both the sector have the job for their, uh, standard status. ठीक है, तो आज के लिए ये हम, मेरा वीडियो यही फिनिश होता है। If you like my video please like, share and subscribe it. Thank you.